Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे MOUTHPART OF INSECT के बारे में। ये जो टॉपिक है MOUTHPART OF INSECT, ये टॉपिक ज़्यादातर एग्जाम में आपका लॉन्ग में पूछा जाता है। अगर ये लॉन्ग में ना आए तो इसका जो माउथ पार्ट्स होता है, ये पांच टाइप के माउथ पार्ट्स होते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें कोई भी एक आपको शॉर्ट नोट में पूछा जा सकता है, जैसे कि सात मार्क्स जो शॉर्ट नोट में आता है ना, या फिर सात या फिर चार, उसमें आपको कोई एक टाइप आपको पूछेगा। मतलब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के लिए। बाकी अगर आपको इस वीडियो से या फिर आप मेरा वीडियो देखते हैं तो अगर कोई आपको सजेशन देना तो आप मुझे कमेंट करके दे सकते हैं। अगर आपको कोई भी टॉपिक अर्जेंट चाहिए कि नहीं एग्ज़ाम है और मैं वीडियो नहीं दे पा रही हूँ, तो आप मुझे INSTAGRAM आईडी पे मैसेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आईडी बता दूँगी, उसमें आप देख लीजिएगा। और अगर कोई अर्जेंट नोट्स चाहिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। जब भी मैं फ्री होंगी, अगर मैं आपका मैसेज देखूँगी तो मैं आपको वो नोट्स सेंड कर दूँगी। तो स्टार्ट करते हैं MOUTHPART OF INSECT के बारे में। सबसे पहले जानते हैं कि Insect होता क्या है, है ना। अगर आपको पूछा जा रहा है कि MOUTHPART OF INSECT, मतलब Insect में आपको माउथ पार्ट पढ़ना है, तो Insect सबसे पहले बताना होगा कि Insect क्या होता है, है ना। तो सबसे पहले जानते हैं इसका introduction. Insect are invertebrate species of the Insecta class within the phylum Arthropoda, the largest and most widely distributed taxon. Insect जो होता है वो इनवर्टिब्रेट स्पीसीज होता है। इनवर्टिब्रेट का मतलब होता है कि वो ऐसा जीव, वो ऐसा स्पीसीज जिसमें रीढ़ का हड्डी नहीं पाया जाता है, उसको इनवर्टिब्रेट कहा जाता है। इसको ए, उसको और एक नॉन कॉर्डेट भी कहा जाता है, है ना। तो insect are invertebrate species of the class Insecta. क्या होता है, क्लास इंसेक्टा में आता है। और इसका फाइलम क्या होता है, तो आर्थ्रोपोडा होता है। फाइलम जो आर्थ्रोपोडा होता है उसमें क्लास इंसेक्टा में Insect आते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा और वाइडली डिस्ट्रीब्यूट, मतलब हर जगह फैला हुआ है टैक्सोन में। टैक्सोन का मतलब होता है साइंटिफिक तरीके से बनाए गए ग्रुप को टैक्सोन कहा जाता है। Insect have jointed appendages as arthropods. Insect में क्या होता है, तो जॉइंटेड अपेंडेजेस होता है, मतलब अपेंडेजेस को हिंदी में उपंग कहा जाता है। उसको क्या होता है, जॉइंटेड अपेंडेजेस होता है, मतलब जोड़े में सब कुछ पाया जाता है, जैसे कि पैर हो गया, है ना, स्टिंग हो गया, सूट सब, वो सब जोड़े में पाया जाता है। एंड एंड एक्सोस्केलेटन क्या होता है, एक्सोस्केलेटन होता है उसका बाहर मतलब बॉडी जो होता है वो काइटनस लेयर द्वारा वो कवर होता है, टोटली वो काइटनस लेयर द्वारा वो कवर होता है। Insect का जो बॉडी होता है बाहर का कवरिंग जो होता है वो मतलब होता है काइटनस लेयर होता है। सेगमेंटेड बॉडी होता है, बॉडी इसका सेगमेंटेड होता है, मतलब तीन भाग में डिवाइडेड होता है, हेड, थोरक्स, एब्डोमेन। Insect में जितने भी Insect आते हैं ना, इंसेक्टा क्लास में Insect, वो सब क्या होता है कि वो मतलब उसका बॉडी तीन पार्ट में डिवाइड, एक होता है हेड, बीच में थोरक्स और लास्ट में एब्डोमेन। उसके बाद अगर वेंट्रल नर्वस सिस्टम पाया जाता है एंड एडवांस सेंसरी रिसेप्टर पाया जाता है। इसमें क्या होता है, Insect में एडवांस सेंसरी रिसेप्टर पाए जाते हैं। एडवांस सेंसरी रिसेप्टर का मतलब होता है कि इसको मतलब होता है ना, इसका सेंसेशन, मतलब जैसे कि, आ, किसी भी चीज़ का मतलब महसूस करने का जो क्षमता होता है ना वो बहुत ज़्यादा होता है। जैसे कि आप नॉर्मली आप Housefly को देखे होंगे, है ना, उनका सेंसरी इतना तेज होता है कि आप कभी उसको पकड़ने में कितना मुश्किल होता है। तो समझ सकते हैं Insect में जितने भी इंसेक्टा, मतलब इंसेक्टा क्लास में जितने भी Insect आते हैं उनका सेंसरी रिसेप्टर कितना एडवांस होता होगा।
Their blood is not totally contain in vessel, some circulate in an open cavity known as haemocoel. क्या होता है कि इसके ब्लड वेसल्स में पूरा तरह से कंटेंट नहीं होता है, लेकिन कुछ एक जो होता है वो खाली जगह में सर्कुलेट होता है, जिसको हेमोसिल कहा जाता है। कभी कभार आपका एमसीक्यू में पूछ सकता है कि हेमोसिल किसमें पाया जाता है, तो इंसेक्ट में क्या होता है, ओपन मतलब ओपन सर्कुलेशन होता है, जो क्या होता है जिसको हेमोसिल कहा जाता है। उसके बाद है माउथ पार्ट इन इंसेक्ट। किसी भी लॉन्ग क्वेश्चन में आप सबसे पहले स्टार्टिंग आप इंट्रोडक्शन से ही कीजिएगा। पहले आप हेडलाइन लिखिएगा, मेन टॉपिक जो आपको लिखना है, उसके बाद इंट्रोडक्शन लिखिएगा, उसके बाद जो आपको पूछा जा रहा है वो लिखिएगा। तो क्या है mouth part in insect. There are five type of mouth part found in insect. Insect में क्या होता है तो पांच तरह का माउथ पार्ट पाया जाता है। They are as follow. First biting and chewing type, second chewing and lapping type, third puckering and sucking type, fourth sponging type and fifth siphoning type. Total पांच तरह के माउथ पार्ट्स इंसेक्ट में पाए जाते हैं। First biting and chewing type. क्या होता है biting and chewing type mouth part? तो मतलब types. This type of mouth part are suppose to be the most primitive type as the other type. इस तरह का माउथ पार्ट जो होता है ये इसको माना जाता है कि बहुत ही पुराने तरीके का माउथ पार्ट है। मतलब अगर आप दूसरों से मुकाबला करें, जैसे पांच तरह होते हैं ना, तो अगर आप चार के मुकाबला अगर इसको आप देखने जाओ, बाइटिंग एंड चीविंग टाइप सबसे पुराना बाइट ये माउथ पार्ट्स होता है। They this consist of labrum forming upper lip. इसमें क्या होता है, लेब्रम पाया जाता है। जैसे हम लोग का होता है ना कि तीत, कि हम लोग का तीत होता है ना, चार तरह का, प्रीमोलर मोलर है ना, उस तरह का होता है। इसी तरह इसमें भी इंसेक्ट में होता है, लेब्रम होता है, मैंडिबल्स होता है, मैक्सिली होता है, सेकंड मैक्सिली होता है, फेरिंग्स होता है, एपीफेरिंग्स होता है, है ना। इसी तरह लोग का ये माउथ पार्ट है, लेब्रम, मैंडिबल्स। तो इसमें क्या होगा, तो this consist of labrum forming upper lip. इसमें बाइटिंग और चीविंग टाइप का, चीविंग टाइप माउथ पार्ट में इसमें क्या होता है, तो लेब्रम होता है। लेब्रम क्या करता है, तो अपर लिप को बनाता है। Mandibles first maxillary, second maxillary ये बनाता है लोअर लिप को। हाइपोफेरिंग्स होता है और एपीफेरिंग्स होता है। मैंडिबल्स जो होता है वो मैंडिबल स्ट्रांग और हार्ड होता है। किसी भी काटने वाला एक जो होता है, मतलब मैंडिबल होता है ना, किसी भी चीज़ को काटने के लिए हेल्प करता है मैंडिबल टीथ। ये बहुत ही स्ट्रांग होता है और बहुत ही हार्ड होता है। हाइपोफेरिंग्स जो होता है वो माउथ के निचले हिस्से में टंग जैसे स्ट्रक्चर को हाइपोफेरिंग्स कहा जाता है और लेब्रम के नीचे पाए जाने वाले लोब को एपीफेरिंग्स कहा जाता है। ये एक तरह का टीथ का टाइप है, है ना। This type of mouth part are found in orthopetrian insect like cockroach, grasshopper, cricket etc. इस तरह का माउथ पार्ट ऑर्थोपेट्रियन इंसेक्ट में पाया जाता है। ऑर्थोपेट्रियन इंसेक्ट का मतलब होता है वैसे इंसेक्ट जिसमें दो पेयर विंग्स पाए जाते हैं। और इसमें क्या होगा, इसमें मेटामॉर्फोसिस जो होता है ये इनकम्प्लीट होता है। जैसे इसका एग्जाम, इसका एक फिगर बनाना है आपको, वो फिगर मैं आपको दिखा देती हूँ। ये फिगर आपको ड्रॉ करना है biting and chewing type mouth part में। आपको नीचे लिख देना figure of biting and chewing type mouth part.
सेकेंड है आपका chewing and lapping type mouth part. This type of mouth part are modified for collecting the nectar and pollen from flower and also for moulding the wax. क्या होता है, इस तरह का माउथ पार्ट जो होता है वो मॉडिफाइड होता है, मतलब वो क्या होता है, मतलब जैसे बोल सकते हैं उस चीज़ के लिए बना होता है कि जैसे वो नेक्टर से कलेक्ट कर सके, मतलब फ्लावर से नेक्टर, पॉलन ग्रेन्स ये सब कलेक्ट कर सकते हैं, वैक्स के लिए मोल्डिंग कर सकें। नेक्टर का मतलब होता है किसी फूल का गाढ़ा रस को नेक्टर कहा जाता है, और पॉलन जो होता है वो एक तरह का जो बीज होता है ना उसके ऊपर या फिर फूल, मतलब बीज जो होता है उसके ऊपर एक तरह का धूल जैसा बना हुआ रहता है ना, उसको नेक्टर का पॉलन कहा जाता है, पॉलन ग्रेन्स है ना, सुने होंगे आप। तो उसी को क्या बोलते हैं, कलेक्ट करने के लिए ये मॉडिफाई होता है chewing and lapping type mouth part. ये ज़्यादातर अगर ये नेक्टर मतलब होता है ना कि ये नेक्टर को कलेक्ट कर रहा है, पॉलन को कलेक्ट कर रहा है, तो ये किस में पाया जाएगा, ये होगा हनी बी में। नॉर्मल सी बात है, वही लोग जो होते हैं ज़्यादातर क्या करते हैं, फूल गाढ़ा रस को कलेक्ट करते हैं, पॉलन को कलेक्ट करते हैं, है ना। तो this type of mouth part are modified for collecting the nectar and pollen from the flower and also for moulding the wax. Wax को बनाने के लिए, मोल्डिंग करने के लिए भी इनका यूज होता है। फिर फ्लावर्स से पॉलन और नेक्टर को भी कलेक्ट करने के लिए इस तरह का माउथ पार्ट मॉडिफाई होता है। They consist of labrum, epipharynx, mandibles, first pair of maxilla and second pair of maxillae. क्या होता है इसमें, क्या क्या पाया जाता है, इसमें लेब्रम पाया जाता है, एपीफेरिंक्स पाया जाता है, मैंडिबल्स होते हैं, फर्स्ट पेयर ऑफ मैक्सिली होते हैं and second pair of maxillae होते हैं। Labrum lies below the clypeus and mandibles are short, smooth and spatulated, situated one and either side of labrum. Labrum जो होता है वो क्या होता है, क्लाइपेस के नीचे पाया जाता है, है ना। और मैंडिबल्स इसमें क्या होता है, बहुत ही छोटा होता है और स्मूथ होता है और स्पैचुलेटेड होता है। कहाँ होता, कहाँ पे पाया जाता है, तो लेब्रम के दोनों साइड में ये मैंडिबल्स जो होते हैं वो पाए जाते हैं। इसमें भी आपको एक फिगर देना, फिगर बनाना है, मतलब जितने भी पांच टाइप है ना, पांचों टाइप में आपको फिगर ड्रॉ करना है। इम्पोर्टेंट सबसे अच्छा मतलब है कि जितने अगर आपको लॉन्ग क्वेश्चन में ये सब क्वेश्चन है तो जिसमें फिगर ज़्यादा हो ना वही बनाइएगा, क्योंकि फिगर बनाने से जूलॉजी ऑनर्स में मार्क्स बहुत अच्छा मिलता है। खासकर तो लॉन्ग क्वेश्चन में आपको फिगर बनाना एकदम कंपलसरी है। इसका मैं फिगर दिखा देती हूँ। ये फिगर है आपका chewing and lapping type mouth part. नीचे आपको लिखना होगा कि mouth part of honey bee, है ना। अगर इसमें थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है स्क्रीनशॉट मतलब किस तरीके से बनाए, तो और एक मैं फिगर दिखा देती हूँ। ये फिगर आप बना सकते हैं। I hope आपको क्लियर दिख रहा हो, मुझे तो लगता है दिख ही रहा होगा, पता नहीं, नहीं दिखेगा तो कमेंट कीजिएगा, मैं <laughs> मतलब INSTAGRAM में मैसेज कीजिएगा, मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूँगी। स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बना लीजिएगा। फिगर ज़रूर बनाइएगा, कलर पेन से बनाइएगा, पिंक, पिंक मतलब पिंक कलर का पेन से, उससे ज़्यादा सुंदर दिखता है। ब्लैक ब्लू पिंक इसका कॉम्बिनेशन कॉपी में बहुत सुंदर दिखता है।
थर्ड है piercing and sucking type mouth part. मेरा प्रोनाउंसिएशन में मत जाइएगा, स्पेलिंग देखिएगा, क्योंकि कोई कोई होता है जो कमेंट कर देता है कि मैम आप प्रोनाउंसिएशन गलत कर रहे हैं, तो प्रोनाउंसिएशन में मत जाइएगा, स्पेलिंग देखिएगा, स्पेलिंग अगर गलत हो तो कमेंट कीजिएगा, बाकी छोड़िए। Third, piercing and sucking type mouth part. This type of mouth part are adapted for piercing the tissue of animal and plant to suck blood and plant juice. क्या होता है कि इस तरह का माउथ पार्ट जो होता है एडेप्टेड होता है, मतलब बना होता है किस लिए, तो पियर्सिंग करने के लिए। पियर्सिंग का मतलब होता है छेद करने के लिए। पियर्सिंग का अगर आप हिंदी जाने जाओ तो उनको छेद करना बोला जाता है। किसको, तो टिश्यू को। टिश्यू किसको बोला जाता है, तो ग्रुप ऑफ सेल्स को टिश्यू कहा जाता है। एनिमल्स में जो टिश्यू होते हैं ना, हम लोग में सेल पाए जाते हैं, सेल मिलके क्या टिश्यू बनाते हैं, टिश्यू में पियर्सिंग का काम करता है इस तरह का mouth part. And plants to suck blood and plant juice. क्या होता है, प्लांट में प्लांट जूस को सक करने के लिए इस ये तरह इस तरह का माउथ पार्ट मॉडिफाई होता है। It is found in dipteran insect like mosquito and hemipteran insect like bugs and aphids etc. ये किस तरह का Insect में पाया जाता है, तो डिप्टेरियन Insect में ये पाया जाता है, जैसे कि मॉस्किटो, हेमीपेट्रियन Insect जैसे कि बग्स हो गया, एफिड हो गया। इसमें जो डिप्टेरियन Insect और हेमीपेट्रियन बोला जाता है ना, इस तरह का मतलब ऐसा Insect जिसमें होता है ना एक ही पैर में विंग्स पाया जाता है, मतलब ये लेग्स, उनका जो लेग्स होगा वो एक ही पैर में होता है। They usually consist of labium, labrum and epipharynx, mandibles, maxillae and hypopharynx. इसमें क्या होता है, तो इसमें लेबियम होता है, लेब्रम होता है, एपीफेरिंक्स होता है, मैंडिबल्स होता है, मैक्सिली होता है और हाइपोफेरिंक्स होता है। इसका फिगर मैं दिखा देती हूँ, फिगर आप स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। ये फिगर है आपका माउथ पार्ट ऑफ मॉस्किटो का, नीचे लिख दीजिएगा mouth part of female mosquito या फिर मॉस्किटो। फोर्थ है आपका sponging type mouth part. This type of mouth part are adapted for sucking of liquid और सेमी लिक्विड फूड। इस तरह का माउथ पार्ट किस चीज़ के लिए बना होता है, तो इस चीज़ का इस तरह का माउथ पार्ट एडेप्टेड होता है सकिंग करने के लिए, मतलब किसी भी चीज़ को, किसी भी लिक्विड को चूसने के लिए, मतलब होता है ना कि चूसने को इंग्लिश में सकिंग कहा जाता है। तो किसी भी लिक्विड को सक करने के लिए, सेमी लिक्विड फूड को सक करने के लिए इस तरह का माउथ पार्ट क्या बोलते हैं, एडेप्टेड होता है, sponging type mouth part. They consist of labrum, epipharynx, maxillae, labium, hypopharynx, mandibles.
इसमें लेबियम पाया जाता है, एपीफेरिंक्स पाया जाता है, मैक्सिली पाया जाता है, लेबियम एंड हाइपोफेरिंक्स पाया जाता है। लेकिन इस तरह का माउथ पार्ट में मैंडिबल्स जो होते हैं टोटली वो एबसेंट होते हैं। याद रखिएगा स्पॉन्जिंग टाइप माउथ पार्ट में मैंडिबल्स नहीं होते हैं। It is found in house fly and other flies. ये इस तरह का माउथ पार्ट किसमें पाया जाता है, तो हाउस फ्लाई में पाए जाते हैं और अदर फ्लाइज में पाए जाते हैं। In this type labium is well developed are modified to form a long fleshy and retractile proboscis. क्या होता है, इस तरह का माउथ पार्ट में लेबियम जो होता है बहुत ही अच्छी तरीके से डेवलप्ड होता है और मॉडिफाई होता है बहुत ही लंबा और फ्लैशी और रिट्रैक्टाइल प्रोबोसिस बनाने के लिए, है ना। इसमें आपको फिगर में दिखा देती हूँ, बोले ना हर जितने भी टाइप्स है सब में फिगर है। ये फिगर है आपका mouth part of sponging type, नीचे लिख दीजिएगा माउथ पार्ट ऑफ, ये mouth part of sponging type in fly.
सबसे last fifth siphoning type mouth part. This type of mouth part are adapted wonderfully for sucking flower nectar and fruit juice. इस तरह का माउथ पार्ट जो होता है वो टोटली बहुत ही अच्छी तरीके से डेवलप मतलब एडप्टेड होता है, उस चीज़ के लिए बना होता है कि किसी भी फ्लावर के नेक्टर को सक करने के लिए और फ्रूट जूस को सक करने के लिए सिफोनिंग टाइप माउथ पार्ट बना होता है। They consist of small labrum, coiled proboscis, reduced mandibles and labium. इसमें क्या होता है, स्मॉल स्मॉल लेब्रम पाया जाता है, कॉइल्ड प्रोबोसिस पाया जाता है, रिड्यूस मैंडिबल होते हैं और लेबियम भी रिड्यूस टाइप के होते हैं। They are found in butterflies and moth belonging to the order Lepidoptera of class Insecta. ये किस तरह, जो स्पॉनिंग टाइप माउथ पार्ट है ये बटरफ्लाइज में पाए जाते हैं, मॉथ्स में पाए जाते हैं। वैसे ही मतलब जितने भी क्लास इंसेक्टा के ऑर्डर जो लेपिडोप्टेरा होते हैं उसमें इस तरह का mouth part, siphoning type mouth part पाया जाता है।
ये फिगर है आपका सिफोनिंग टाइप माउथ पार्ट का। नीचे लिख दीजिएगा माउथ पार्ट ऑफ बटरफ्लाई। आपको कहीं भी कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, या फिर आपको अगर वीडियो का पीडीएफ चाहिए होगा तो आप मुझे INSTAGRAM आईडी पे मैसेज कर दीजिएगा। जब भी मैं फ्री होंगी, अगर मैं आपको मैसेज देखूंगी तो मैं आपको सेंड कर दूंगी।